हिंगंगार शहर के मध्य में फैली गंदगी के मुद्दे पर जगदनात वॉर्ड के नागरिक और रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया गवई गड़ द्वारा तहसलदार और जिलहादिकारी कार्याले में निवेदन ती आ गया नगर परिशित के समीव पूरों में ओफ्ट्राइन नाका था जिसे शॉपिंग कॉंपलिक्स बनाने का काम कई सालों से बन पड़ा है और उसके पास ही नगर परिशित संचालित एक मात्र उर्दू प्रातम एक स्कुल भी है लेकिन नगर परिशित प्रशासन के अंदेखी से उस परीसर में गंदगी का सामराच बन गया है आने जाने वाले लोग खुले में सोचाले करते हैं इतनी जादा गंदगी होने की बावजूद भी नगर परिशित अंदीखी कर रहा है जबकि स्वच्चिता अप्यान अंतरगत नगर परिशित को प्रथम स्थान प्राप्त ह आखर किस हसाब से प्रथम पुरस्कार विचिता बनी नगर परिशित ये सवाल हिंगन गार्ट की जनता बार बार करती है रिपब्लिकन पार्टी ओफ इंडिया ने पंदरा दिन का समय दिया अगर जल्धी इस समस्या को नहीं सुलचाया गया तो तीव रांदुलन का इशा सन होगा निवेदन देते समय अभिजी द्रागाटे अब्दुकादर बक्ष रहमत खान करीम खान आसिफ कुरेशी मुजफर रसा सुधिर सिंग्वी इत्यादी उपस्ति थे तैसिल ऑफिस हिंगन घाट में एक निवेदन दिया और निवेदन में ये मांग रखिये नगर परिशत के बाजू में जो ऑक्ट्राय नाका एक जमाने में हुआ करता था आज वहाँ पे कुडा घर बना दिया गया है उसके समस्या के लिए हमने आज तैसिल दार साब को एक परिशत की एक उर्दू इसकुल भी है जो शहर की एक मातर उर्दू इसकुल है जहां पर चोटे-चोटे बच्चे शिक्षन लेते हैं महिला शिक्षी का वहाँ पर बच्चों को पढ़ाती है इस तरीकी की वहाँ पर एक इसकुल होने के बावज्यूद भी नगर परिशत इस गंदगी के मुद्दे पर कोई ध्यान नहीं दे रहा लोग वहाँ पर पेशाप खुल्याम करते हैं जिससे बच्चों को और इसकुल के टीचरों को बहुत ही समस्या उठानी पढ़ रही है और एक बाजू में कुछ साल पहले एक आंदोलन के जहरी वहाँ पर एक सोचा करना पड़ रहा है दूसरी और नगर परिशित को पिछले सालों एक पुरसकार मिला सच्छा भारत अभ्यान अंतरगत प्रतम पुरसकार मिला तो हम ये नगर परिशित से सवाल करते हैं कि आपको पुरसकार किस लिए दिया गया क्योंकि जिस तरीकी की शहर में और आपके नगर परिशित के बाजू में जो गंदगी है इससे तो लगता नहीं कि हिंगनगाट की नगर परिशित नंबर वन होने लायक है और अगर आपको वाकई में नंबर वन का खिताब मिला है तो उस लायक आप काम कीजिए और अपने नगर परिशित के नाक के नीचे जो गंद